हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निर्मला और मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बताने जा रही हूं आपको चटपटी मसालेदार हरी मिर्च फ्राई। ये हरी मिर्च खाने में जितनी tasty लगती है उतनी ही इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। ये तुरंत ही बनकर तैयार हो जाती है। तो आप भी एक बार ये चटपटी सी हरी मिर्च ज़रूर बना के देखें। तो इस हरी मिर्च को बनाने के लिए हमें चाहिए हरी मिर्च। यहाँ मैंने 200 ग्राम हरी मिर्च ली है। ये मोटी और लंबी वाली हरी मिर्च है जो ज़्यादा तीखी नहीं आती हैं और साथ ही इनको धोकर अच्छे से इनका पानी है वो सुखा लिया है, तो इनमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। साथ में कुछ खड़े मसाले लेंगे जिनमें है चार बड़े चम्मच साबुत धनिया, चार बड़े चम्मच सौंफ ली है और जस्ट इनका आधा हम दो बड़े चम्मच लेंगे जीरा। जीरा हम ज़्यादा नहीं लेंगे। हम लेंगे राई दो बड़े चम्मच और आप इसकी जगह छोटी वाली सरसों भी काम में ले सकते हैं। तेल लेंगे चार बड़े चम्मच, आप इसकी जगह सरसों का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे भी ये हरी मिर्च बहुत अच्छी बनती हैं। साथ में अमचूर पाउडर लेंगे दो बड़े चम्मच, जिससे ये हरी मिर्च है वो बहुत ही चटपटी सी बनेंगी। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चुटकी लेंगे हींग और नमक ले लेंगे स्वादानुसार। तो चलिए ये चटपटी से हरी मिर्च बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन ले लें और इसके अंदर ये साबुत खड़े मसाले डाल लें। तो इसमें सौंफ डालें, जीरा और साबुत धनिया डाल लें और इन्हें लो फ्लेम करके अच्छे से रोस्ट कर लें। लो फ्लेम पर रखकर जितना आप इनको अच्छे से रोस्ट करोगे इनका टेस्ट और अरोमा बहुत ही अच्छा आएगा, बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। तो अब इनको अच्छे से ठंडा होने देंगे। सारे खड़े मसाले अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो अब इन्हें एक मिक्सी के जार में डालकर ग्राइंड कर लेते हैं। मसालों को दरदरा पीस लिया है। तो अब एक बड़ा बाउल लेते हैं और इसके अंदर ये पिसे हुए मसाले डाल लेते हैं। इन मसालों में अमचूर पाउडर भी डाल लेंगे, साथ ही नमक भी ऐड कर लेंगे। तो ये चीज़ें आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये तो हरी मिर्च के अंदर का भरने का मसाला तैयार हो गया है। तो चलते हैं अगले स्टेप की ओर। तो सबसे पहले हम हरी मिर्च को काटेंगे। तो इसके लिए आप ये प्रोसेस ध्यान से देखें कि इसका डंठल है वो हटाए नहीं अभी के लिए, क्योंकि इसे हमें काटना है। तो यदि डंठल हटा दिया तो हरी मिर्च है वो पूरी कट जाएगी, तो इससे है वो आपको मसाला अंदर भरने में परेशानी आ सकती है। तो पहले इस तरह बीच में चीरा दे, चीरा है वो आर पार नहीं देना है, बस इसके एक ही साइड में चीरा देना है और इस तरह चाकू से बीज निकाल देंगे। देखिए बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। तो ये बचे हुए बीज भी इस तरह निकाल दें। तो बीज निकालने से एक तो ये हरी मिर्च नुकसान नहीं करती हैं बहुत ज़्यादा, साथ ही ये बिल्कुल तीखी भी नहीं रहती हैं। अब ये जो बीच में जगह है इसमें हम ये मसाला भर देंगे। तो ये बहुत ही अच्छे से इसके अंदर मसाला भरा जाएगा क्योंकि हमने बीज निकाल दिए हैं। और यदि आपको मिर्च काटते समय हाथों में जलन होती है तो मिर्च काटने से पहले आप हाथों के थोड़ा तेल या घी ज़रूर लगाएं, तो इससे मिर्च काटते समय जो हाथों में जलन होती है वो बिल्कुल नहीं होगी।
तो इस बात का भी आप पूरा ख्याल रखें। तो इस तरह देखिए, इस तरह बीज निकाल दें तो बहुत ही इजीली निकल जाते हैं ये। अब बीज निकालने के बाद इनके बीच में मसाला भर दें। तो सारी मिर्चें हम इसी तरह मसाला भरकर तैयार कर लेंगे। मैंने सारी मिर्चें मसाला भरकर तैयार कर ली हैं तो अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए हम चलते हैं अगले स्टेप की ओर। तो यहाँ मैंने दोबारा एक पैन ले लिया है और इसके अंदर तीन से चार बड़े चम्मच तेल के डाल लेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे राई, साथ में डाल लेंगे हींग। राई को अच्छे से तड़कने देते हैं। आप राई की जगह जैसा कि मैंने बताया छोटी वाली सरसों भी काम में ले सकते हैं, इससे भी इन मिर्च का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। राई अच्छे से तड़कने लगी है तो अब इसमें ये हल्दी पाउडर मिला देंगे। हल्दी पाउडर मिलाने से एक तो मिर्च का कलर भी अच्छा आता है, साथ ही मिर्च हैं वो बिल्कुल भी तीखी नहीं बनती हैं। अब गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और इन हरी मिर्चों को इस तेल में अच्छे से पकने देंगे। तो जब ये एक साइड से पक जाएँगी तो हम दूसरे साइड से इन्हें पलट देंगे। तो अभी इन्हें एक साइड से फ्राई कर लेते हैं। तो गैस का फ्लेम लो ही रखें क्योंकि ये ज़्यादा पकने में टाइम नहीं लेती हैं। तो हरी मिर्च को एक मिनट हो चुका है तो इन्हें पलट लेते हैं। तो ये देखिए एक तरफ से हरी मिर्च है वो बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। ये बहुत ही अच्छी लग रही हैं देखने में, बहुत ही चटपटी सी होती हैं ये। तो अब दूसरी साइड से भी पलट कर इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। आप अमचूर पाउडर की जगह इसमें नींबू का जूस भी काम में ले सकते हैं। तो जब हम मसाला इसमें भरने के लिए तैयार करते हैं उसी समय उसमें नींबू का जूस है वो निचोड़ दें तो इससे भी ये हरी मिर्च बहुत ही tasty और चटपटी हो जाती हैं। अब दोनों साइड से ये अच्छे से पक चुकी हैं। मैंने इन्हें एक प्लेट में निकाल लिया है। इन हरी मिर्च को हम छः सात दिन तक आराम से स्टोर करके खा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी साइड डिश है, तो आप एक बार ज़रूर बना के देखें ये चटपटी सी हरी मिर्च। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये हरी मिर्च बहुत पसंद आएंगी। आज की यदि ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और अपने सुझाव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।